நீ இல்லாத நாளெல்லாம் நாளாகுமா, நீ இல்லாத வாழ்வெல்லாம் வாழ்வாகுமா.
यूहन्ना छठवां अध्याय उनसठ और साठवां वचन. ये बातें उसने कफरनहूम के एक आराधनालय में उपदेश देते समय कही, इसलिए उसके चेलों में से बहुतों ने यह सुनकर कहा कि ये बात नागवार है, इसे कौन सुन सकता है। छह के साठ में उन चेलों में से बहुतों ने ये कहा, ये बहुत कठिन उपदेश है, इसको कौन सुन सकता है। कठिन उपदेश के लिए कोई तैयार नहीं है। सब आसान रहना चाहिए, बहुत ही हल्का रहना चाहिए, मन के लायक होना चाहिए। दूसरा तीमुथियुस दूसरा अध्याय का चार और तीन वचन में पढ़ते हैं, पौलुस चेतावनी के रूप में कहता है, और अपने कान सत्य से फेर कर कथा कहानियों पर लगाएंगे, चेतावनी देता है। आज कहीं भी देखेगा इस प्रकार के खरे उपदेश को, कठिन वचन को सुनने के लिए तैयार नहीं है। इस कठिन वचन पर ध्यान देने के लिए किसी को मन नहीं है। अगर कोई कथा कहानी सुनाते हैं उसके लिए लाइक देते हैं, हजारों लोग उसको फॉलोअर्स है। कठिन वचन के लिए कोई तैयार नहीं है। मन का लायक वचन को बोलना है। इस प्रकार बहुत लोग इस वचन को सुनने के लिए तैयार नहीं है। सेवक लोग भी बहुत लोग बदल गया, उनका मन का लायक प्रचार करके उनको अपने जाल में फंसा लेते हैं। सावधान रहना चाहिए। इसके पहले ऐसे हो सकता है आने वाला दिन में इस प्रकार के कार्यों में हमें गहराई के रूप में शुद्धिकरण होना चाहिए। वचन को सुनना है, खरे उपदेश को सुनकर उस वचन के लिए अपना दिल को पवित्रता के लिए मन फिराने के लिए अर्पण करना चाहिए। परमेश्वर आपको नहीं छोड़ेंगे। आने वाला दिन में आश्चर्यजनक परमेश्वर अगुवाई करेंगे, अद्भुत काम होगा। सारे कोई भी आशीष को परमेश्वर लौटाएंगे। हमारा जीवन अच्छी तरफ होगा। परमेश्वर आपको नहीं छोड़ेंगे, आपको ऊंचा करेगा। आने वाला दिन में इस प्रकार करने से हमारा कलीसिया में बड़ा एक जागृति को देखेंगे। ये सारी बातों को नहीं करेंगे, मन नहीं फिराएंगे, शुद्धिकरण नहीं करेंगे, अपने आप को जांचेंगे नहीं, जागृति आएगा बोल देंगे तो कैसे अपने आप को हम झूठी करते हैं, हम अपने आप को धोखा देते हैं। गहराई की जो शुद्धिकरण होगा वहीं पर जागृति होगा। मेरे प्रियो, आज अपने आप को जांच के देखे, द्वार को खोलिए, दिल की दरवाजा को खोलिए, वचन को सुनिए, मजबूत हो जाइए, शुद्धिकरण कीजिए। कहां कहां मन फिराना वहां पर मन फिराइए। परमेश्वर यीशु के लहू से धो के शुद्ध करेंगे। जवान भाई बहनों, सांसारिक लोगों के समान नहीं, उनके समान पहनना, उनका समान नाचना गाना, उनको अनुकरण नहीं करना है। हम धन्य लोग हैं, विशेषित लोग हैं, कभी भी नहीं भूलना है, उनका साथ तालमेल नहीं रखना है। अविश्वासी और विश्वासियों में कहां मेल है? रोशनी और अंधेरा में कहां मेल है? पवित्रता को नहीं खोना है। आपका संगति एक आत्मिक लोगों के साथ, कलीसिया के साथ, पवित्र आत्मा के साथ रहना है। आपका संगति कलीसिया के साथ रहना है, सावधान रहना है। आने वाला दिन में ही हमें सावधान रहना चाहिए। वचन से परमेश्वर यही कहना चाहता है, सावधान रहिए। हालेलुया, हालेलुया।